हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में फ्रेंड्स आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए एक न्यू सा आसान सा design लेके आई हूँ, जो देखो देखने में काफ़ी सुंदर दिख रहा है। ये देखो, इस design को आप किसी भी gents, ladies, baby, jacket, muffler किसी भी चीज़ में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। देख काफ़ी अच्छा बन के आएगा ये design है, चाहे आप किसी भी चीज़ में डाल लें। ये इसकी राइट साइड है फ्रेंड्स, और ये इसकी रॉन्ग साइड से ये इस तरह से दिखता है, और ये इसकी राइट साइड है। फ्रेंड्स, ये design जो है सीधी सिलाई से शुरू होता है, ये देखो, और ये दो फंदों का design है। फ्रेंड्स, देरी ना करते हुए मैं आपको ये design सिखाती हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, मैंने कुछ फंदे डाल के छोटा सा बॉर्डर बना के रखा हुआ है, और ये इसकी राइट साइड है, क्योंकि ये design जो है राइट साइड से शुरू होता है। पहला फंदा आराम से आपने जैसे भी लेना है ले लो। फिर ये दो फंदे हैं, दो फंदों में सिलाई इस तरह डालनी है और ये ऐसे धागा निकालना है, ठीक है। फिर आपने इन दोनों फंदों को एक साथ ऐसे बना लेना है, ठीक है, छोड़ देना है। फिर फिर दोबारा आपने दो फंदों में से ऐसे सिलाई डाल के ऐसे निकालनी है। फिर ये दो फंदे दोबारा ऐसे ये ऐसे छोड़ देने हैं, ठीक है। ये देखो फ्रेंड्स, ये इसी तरह ये ये सिलाई डाली, दो फंद, एक फंदे में सिलाई डाली, और अब ये दो फंदे जो हैं ये इकट्ठे ऐसे बनाने हैं, ठीक है। फिर छोड़ देना है इनको। ये इसकी राइट साइड है, ये देखो इस तरह फंदा निकालना है बीच में से। दो फंदों का design, दो फंदों में एक दो फंदे जो हैं इसमें बीच में से निकालना है, और फिर इन दोनों फंदों को एक करके, इन दो फंदों को एक करके आपने बना देना है, ठीक है। ये देखो, फिर ये फंदे छोड़ देने हैं। ये अगले दो फंदे यहाँ से सिलाई डाली और ये ऐसे निकाल ली। फिर ये दो फंदे आपस में ऐसे बना लिए, ठीक है। फिर फंदे छोड़ दिए। फिर ये अगले दो फंदे, ये देखो, ये ऐसे सिलाई डाल के फंदा निकाला, फिर इन दो फंदों का एक कर दिया। देखो, ये देखो फ्रेंड्स, ये इस तरह दो फंदे में सिलाई डाली और देखो ये दो फंदे आपने ये एक कर दिया।
ये देखो इस तरह आपने ये धागा निकालना है बीच में से सिलाई डाल के, और ये इस तरह इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये फंदे जो है यहाँ डालना धागा, ये नहीं नीचे नहीं डालना है, इसको यहाँ फंदों के बीच में डालना धागा और इसको ऐसे निकाल के इसको ऐसे बना के छोड़ देना है। फिर हमारा ये लास्ट वाला फंदा है, इसको आप जैसे मर्जी बना लो, ठीक है। ये आपके, ये देखो, ये जी दो फंदों के हमने दो ही बना दिए। देखो ये इसकी रॉन्ग साइड है, रॉन्ग साइड से ये इस तरह दिखेगा, ठीक है। अब फिर दोबारा इसको ये धागा बाहर की तरफ कर लिया, ठीक है। अब इसको, अब पहले हमने धागा बाहर की तरफ, पहले हमने बीच में डाली थी सिलाई, अब हम यहाँ सिलाई डाल के ऐसे इसको ऐसे बनाएंगे, फिर इन दोनों को एक कर देंगे। ये देखो, ठीक है, ये देखो धागा ऐसे सिलाई डाली दोनों फंदों में ऐसे, और ये हमने एक कर दिया। ये देखो, ये पहले तो बीच में डाल रहे थे ना सीधी सिलाई में, ऐसे बीच में दो फंदों में से बीच में डाल के बना रहे थे। अब ये दो फंदे ऐसे और ये इस तरह धागा निकालना है और इनका एक कर देना, ठीक है। ये देखो, ये ऐसे दो फंदों में से धागा निकालना है और इसको ऐसे एक ऐसे कर देना है, ठीक है। ये देखो दो दो फंदों का ऑलरेडी ये दो दो फंदे बन चुके हैं, ठीक है। तो इसको ऐसे और ऐसे ऐसे फंदा निकालना है और इनका दो फंदों का ये देखो दो ही फंदे बना देना है, ठीक है। ये, ये देखो दो फंदा धागा निकाला और ये देखो ये छोड़ दिया, ये देखो ये धागा निकाला और ये छोड़ दिया, ये छोड़ दिया। इसी तरह आपने ये देखो ऐसे दो फंदों के बाद निकालना धागा, फिर ये ऐसे दो फंदों के हमने ये दो ही फंदे दोबारा बना दिए। ये देखो, और ये हमारा लास्ट वाला फंदा, ये देखो पीछे से इस तरह आएगा और आगे से हमारा design ये गांठे गांठे से ये, ये आ गई। ये देखो गांठे गांठे से लग रही है ना, ये हमारा design बना हुआ है, ठीक है। अब हमने पहला फंदा आराम से ले लिया, ये तीसरी सिलाई आई हमारी, और ये पूरे फंदे हमने ये ऐसे एक, ये ये सारे फंदे हमने ऐसे एक एक करके बाहर की तरफ सीधा करके इनको बनाना है। ये देखो, ये देखो, ये देखो इस तरह। ये हमारी तीसरी, ये हमारी तीसरी सिलाई जो है पूरी सीधी। ये देखो इस तरह तीसरी सिलाई हमारी पूरी सीधी आ गई, ठीक है। अब हमारी फोर्थ सिलाई, फोर्थ सिलाई में फ्रेंड्स आपने ये पहला फंदा लिया। अब ये पूरे फंदे बाहर की तरफ, ये रॉन्ग साइड है फोर्थ सिलाई पर हमने ये फंदे बाहर की तरफ सीधे करके बनाने हैं। ये, ये इस तरह, इस, इस तरह हमने ये पूरे फंदे बाहर की तरफ इसमें ये सीधे करके ऐसे बनाने हैं, ठीक है। ये हमारे पूरे फंदे सीधे, ये हमारी फोर्थ सिलाई का ये design है। ये कुल चार सिलाइयाँ, ये हमारी रॉन्ग साइड आई और ये हमारी राइट साइड आई। ये इस तरह ये design बनेगा। अब जो नए सीखने वाले होते हैं उनको design का पता नहीं चलता है कि अब शुरू कैसे करें, तो उनके लिए मैं आपको एक डब्बी और बना के बताती हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। ये अब देखो ये दो फंदे हैं, दो फंदों में से ये बीच में सिलाई डालनी है और ऐसे धागा निकालना है और फिर इन दो फंदों को आपने एक बना देना है, ठीक है। फिर फंदे छोड़ देने हैं। ऐसे ही आपने ये सारे फंदे, ये देखो बीच में से धागा डालना है और ये दो फंदों का हमने एक फंदा, दो फंदे ही बना देने हैं, ठीक है। ये देखो ये एक दो फंदे लेने हैं, ये बीच में सिलाई डालनी है और एक फंदा निकालना है और फिर इन दो फंदों को आपने दो बना देने हैं, ठीक है। ये देखो ये ऐसे ऐसे फंदा निकाला, एक फंदा बन गया। अब ये दो फंदों का एक करना है तो ये दो फंदे बन गए, ठीक है। ये देखो एक फंदा बन गया, अब ये दो फंदे बन गए। इसी तरह आपने देखो एक फंदा बन गया, दो फंदे बन गए। इसी तरह आपने इस सिलाई को पूरे को बनाना। ये देखो, ये दो फंदों में से सिलाई डाल के एक फंदा निकालना है। ये design की पहली सिलाई है। ऐसे में एक design तो मैंने डाल के बता दिया है, पर ये जो सीखने वाले होते हैं उनको पता नहीं चलता है कि आगे हम दूसरी डब्बी किस तरह बनाएं। तो इसको इस तरह आपने बनाना है, ठीक है। ये देखो, ये देखो, अब दूसरी डब्बी की दूसरी सिलाई, ये इसको धागा अंदर की तरफ ही रखना है, ये बाहर की तरफ करना है। अब ये दो फंदे पहले बीच में डाल रहे थे एक फंदे, अब यहाँ दो फंदे, ये देखो दो दो फंदे ऑलरेडी बन चुके हैं। देखो ये दो दो फंदे बन चुके हैं। तो यहाँ बीच में ऐसे धागा निकालना है, फिर ये दो फंदों का आपने एक कर देना है, ठीक है। ये देखो दो दो फंदों में ऐसे सिलाई डाल के ऐसे फंदा निकालना है, फिर इन दोनों का एक कर देना है। धागा निकाल के इन दो फंदों को दो ही बना देना है, ठीक है। ये देखो इस तरह रॉन्ग साइड से इस तरह आपने बनाना है। ये देखो ये, ये इस तरह। ये हमारी दूसरी डब्बी की दूसरी सिलाई ये बनके तैयार हो गई। ये देखो, ये दिख रहा है ना design आपको। ये अब इसमें एक सिलाई हमने सीधी लगानी है और एक उल्टी लगानी है। ये देखो, एक सिलाई हमने पूरी सीधी करके बनानी लगानी है। ये देखो, पूरी सीधे फंदे बनाने हैं बाहर की तरफ।
ये पूरी सीधी सिलाई दे दी और रॉन्ग साइड से भी हमने पूरी सीधी ही सिलाई देनी है। इसमें भी हमने सीधी ही सिलाई पूरी बनानी है, इस बात का आपने ध्यान रखना है। ये देखो फ्रेंड्स, ये रॉन्ग साइड से ये design पीछे से ऐसे दिखता है और ये इसकी राइट साइड है, राइट साइड से design. ये फ्रेंड्स मैंने एक डब्बी बना के दूसरी डब्बी इसलिए बताई है क्योंकि कई जो होते हैं नए नए सीखने वाले, उनको design का पता भी नहीं चलता है कि design में दूसरी डब्बी अब कैसे डाली जाए। ठीक है फ्रेंड्स, कई बार हमें भी पता नहीं चलता है कि अब design कहाँ से शुरू करें, कैसे शुरू करें, तो इसलिए दूसरी डब्बी डाली हो तो आराम से नए सीखने वाले जो होते हैं वो आराम से design बना सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये design अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने सवाल और सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगने पर like, share और subscribe भी आप ज़रूर करें। धन्यवाद, बाय बाय।